नमस्कार दोस्तों, NTA NET, BPSC, UPSC, Chhattisgarh public service commission, MA और बीए के सभी नए बैचेज 1 अप्रैल 2022 से शुरू होने वाले हैं। तो जो भी विद्यार्थी इंटरेस्टेड हों, डिस्क्रिप्शन के अंदर हमारे नंबर हैं, आप उन पर संपर्क करके अपना एडमिशन ले सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। Hi friends, this is Toppers Hunt Education. एक बार फिर से मैं आप सबके सामने पेश हूँ आपकी cgpsc के जो हम philosophy पढ़ रहे थे उसके कुछ एक दो टॉपिक्स मतलब आज हम डिस्कस करेंगे और इन फ्यूचर हम इसी तरीके से छोटे-छोटे वीडियोस बनाते रहेंगे। मैं कोशिश करूँगा इस पूरे हफ्ते में आपकी वेस्टर्न philosophy कवर कर दूँ। बीच में कुछ टेक्निकल समस्या आ गई थी हमारे सामने, तकनीकी समस्या, जिसके कारण मैं आपके वीडियोस प्रोवाइड नहीं करवा पा रहा था, बट अभी ठीक है, सब कुछ सामान्य है। तो मैं कोशिश करूँगा इस प्रकार के छोटे-छोटे वीडियो मैं आपको इस पूरे हफ्ते में देता रहूँ। प्लस हफ्ते में हम 2 दिन लाइव क्लास करेंगे, उसमें जितने भी समस्याएं होगी वो मैं सब में ख़त्म कर दूंगा। तीसरी बात, संडे को आपको तकरीबन पूरे इंडियन के टेस्ट सीरीज़ या पेपर मैं प्रोवाइड करवाने की कोशिश करूँगा। ठीक है, तो ये इन्फॉर्मेशन थी जो मुझे आपको देनी थी बस। तो आज हम देखेंगे St. Anselm जो हैं, उन्होंने क्या कहा ईश्वर के लिए, ईश्वर को कैसे सिद्ध किया उन्होंने, या ईश्वर को कैसे प्रूफ करने की कोशिश करते हैं St. Anselm. संत अंसालम को भी कहते हैं कुछ लोग, है ना, अलग-अलग नाम हैं, तो आप कंफ्यूज ना होइएगा इससे कि ये क्या नाम है, ये समझ में नहीं आ रहा, व्हाटएवर जो भी है। ठीक है, तो शुरू करते हैं बेसिकली कि उन्होंने क्या-क्या कहा। ईसाई संत हैं, ध्यान रखिएगा, इटली के ओवेस्टा नगर में इनका जन्म हुआ था। ये आपके लिए ज़रूरी नहीं है वैसे तो। सेंट ऑगस्टाइन से बहुत ज़्यादा ये प्रभावित थे। सेंट ऑगस्टाइन जो हैं बड़े फिलोसफर हुए हैं। इनका सबसे इंपॉर्टेंट जो योगदान है दर्शन में वो है अशुभ की समस्या। तो अशुभ की समस्या के ऊपर इन्होंने अपने विचार रखे थे कि अशुभ क्या होता है, व्हाटएवर, इस प्रकार से। तो यहाँ से अब हम St. Anselm के बारे में देखते हैं। एंसलम ने बेसिकली ईश्वर को सिद्ध करने के लिए क्या-क्या युक्तियाँ लगाई, किस प्रकार उन्होंने भगवान को सिद्ध किया। दो ही युक्तियाँ हैं St. Anselm के पास भगवान को साबित या भगवान को सिद्ध करने के लिए, तो आपको दोनों ही पढ़नी है। St. Anselm की दो युक्तियां हैं भगवान को सिद्ध करने की। पहली है उनकी सत्ता मूलक। सत्ता मीन्स ये जो जितनी भी चीज़ें आपको आगे दिखाई देती है, जो एग्जिस्टेंस दिखाई देता है जितने भी आपके फिजिकल वर्ल्ड का, इसके रिगार्डिंग ये ईश्वर को प्रूफ करेंगे। और दूसरा है आपका जो सृष्टि का वैज्ञानिक तर्क जो है, मतलब विज्ञान के आधार पर, बेस्ड ऑन साइंस। ये दो तरीके से इन्होंने ईश्वर को साबित करने की कोशिश की है। सुनते रहिएगा, ज़्यादा बड़ा कंसेप्ट नहीं है, छोटे-छोटे कंसेप्ट हैं।
बट आपके लिए ज़रूरी यह है कि एक बार इस कंसेप्ट को आप दिमाग में बिठा लें तो आपको समस्या नहीं आएगी, बस ये आपके एक थोड़ा सा फायदा हो जाएगा। तो देखिए पहला जो है इनका सत्तामूलक तर्क जिनको हम कहते हैं, St. Anselm ने ईश्वर सिद्धि के लिए सत्तामूलक तर्क दिया था, ये तो हम सभी जानते हैं, या फिर जैसा मैं बता रहा हूँ उसको आप महसूस कीजिए कि हाँ ये सही है। ईश्वर का विचार ही ईश्वर की सबसे बड़ी सिद्धि का प्रमाण है, ये St. Anselm का मानना था कि जब मान लीजिए आपके मन में विचार आता है कि मुझे भूख लगी है, तो ये विचार अपने आप में काफ़ी है ये समझाने के लिए कि भूख क्या होती है। उसी प्रकार जब मेरे मन में विचार आता है कि आ, कोई मुझसे प्रेम करता है, तो ये काफ़ी है ये साबित करने के लिए कि प्रेम जैसी कोई चीज़ होती है। ये बेसिकली St. Anselm कहना चाहते हैं यहाँ पर कि सत्ता, ईश्वर की सत्ता को मैं किस प्रकार से समझा सकता हूँ, या ईश्वर की सत्ता को मैं बाकी सत्ताओं को देखकर किस प्रकार से समझा सकता हूँ, तो वो है सत्तामूलक तर्क। Anselm कहते हैं ईश्वर का जो विचार है वो पूर्ण सत्य का विचार है। इस स्टेटमेंट को ध्यान रखिएगा, पूर्ण सत्य, कंप्लीट एग्जिस्ट करता है ये, इसमें कोई अधूरापन नहीं है। उससे अधिक पूर्ण तत्व की कल्पना नहीं की जा सकती, इससे ज्यादा कोई पूर्ण तत्व हो नहीं सकता और इससे ज्यादा कोई सत तत्व नहीं हो सकता। Anselm का जो सिद्धांत है ये प्लेटो के प्रत्यय सिद्धांत का आ, आ, से प्रभावित कई बार हमें दिखाई देता है कि जो कहते हैं ना प्रत्यय का अस्तित्व होता है, प्रत्यय के अलावा कुछ भी नहीं है, तो ईश्वर का भी एक प्रत्यय हो गया। इस प्रकार प्लेटो ने सामान्य प्रत्ययों की वास्तुनिष्ठ सत्ता का प्रतिपादन किया था। उसके अनुसार हमारे मन में जो विद्यमान प्रत्यय हैं वो वास्तविक होते हैं, वो काल्पनिक नहीं हो सकते। इसी चीज को St. Anselm ने मॉडिफाई करके यहाँ कहा कि अगर मेरे मन में ईश्वर का विचार आता है तो वास्तविक विचार ही हो सकता है, काल्पनिक विचार कैसे हो सकता है। इस प्रकार इसको कहा कह, कहते हैं कि इस पर प्लेटो का थोड़ा सा प्रभाव था। अब इसको आप इस तरीके से समझिए, एक बार सब कुछ खत्म कर दीजिए, मान लीजिए आपने कुछ नहीं पढ़ा, सुनने की कोशिश कीजिए, शॉर्ट एंड स्वीट शब्द में समझाने की कोशिश करता हूं। अगर Anselm का क्वेश्चन आ जाता है कि Anselm ने ईश्वर को प्रमाणित कैसे किया, तो आप कहेंगे St. Anselm ईसाई मत के बहुत बड़े एक संत हुए हैं। St. Anselm ने ईश्वर को प्रमाणित करने के लिए दो अलग-अलग प्रमाणों की सहायता ली, जिसमें से पहला है सत्तामूलक प्रमाण तथा दूसरा है सृष्टि का वैज्ञानिक तर्क। सत्तामूलक प्रभाव के ऊपर Anselm के विचारों में प्लेटो के प्रत्यय सिद्धांत की छाप दिखाई देती है। जिस प्रकार प्लेटो ने विचार सिद्धांत से विचारों के अस्तित्व को सिद्ध किया, उसी प्रकार St. Anselm ने विचारों के अंदर ईश्वर के अस्तित्व का विचार आने को ही ईश्वर के अस्तित्व से जोड़ा है। Anselm के अनुसार जिस प्रकार हमें ईश्वर के अस्तित्व का विचार दिमाग में आता है, उसी वक्त हम ये प्रमाणित कर सकते हैं कि अगर विचार आया है तो वस्तु भी अवश्य होगी। Anselm के अनुसार ईश्वर का अस्तित्व वास्तव में एकमात्र पूर्ण सत्य है, इसके अलावा कोई और विचार पूर्ण सत्य नहीं हो सकता। दूसरा देखिएगा सृष्टि का वैज्ञानिक तर्क। Anselm ने सृष्टि वैज्ञानिक तर्क की व्याख्या कारण कार्य के नियम के आधार पर की है। Anselm कहते हैं संसार की सभी विशेष और सीमित वस्तुओं का कोई ना कोई कारण होना चाहिए।
हर वस्तु का कोई ना कोई कारण होना चाहिए, चाहे वो जीवित हो चाहे वो मृत हो, चाहे वो भौतिक हो चाहे अभौतिक हो, चाहे वो मानव हो चाहे पत्थर हो, हर चीज का कोई ना कोई कारण होना चाहिए। दूसरी बात, इन सभी का कारण अगर स्वयं भौतिक जगत ही होगा तो कहीं ना कहीं ये सीमित हो जाएगी और भौतिक जगत भी सीमित हो जाएगा। लेकिन हम देखते हैं भौतिक जगत तो सीमित नहीं है, ये तो असीमित प्रमाण है। तो इस के क्या कारण के पीछे, इन सभी चीजों का कारण क्या है, यदि हम ये जानने की कोशिश करें तो सभी चीजों के पीछे जो वास्तविक वैज्ञानिक कारण है, based on the causation theory of Saint Anselm, Saint Anselm कहते हैं हर चीज का एक कारण होता है, तो इस भौतिक जगत का भी एक कारण है। तो इस भौतिक जगत का जो वास्तविक कारण जिसको माना गया है सेंट एंसलम के अनुसार, उसी को सेंट एंसलम ईश्वर कहते हैं। सेंट एंसलम कहते हैं कि जो परम तत्व है वो शुभ है, आनंद है, सत्य है, सौंदर्य से परिपूर्ण है, उसी ने इस सृष्टि का निर्माण किया है और वो जनन, जननी है, वो हर चीज का कारण है, जैसा कि सांख्य दर्शन में कहा गया है। फिर से पढ़ते हैं, सेंट एंसलम ने ईश्वर को साबित करने के लिए, चूंकि ईसाई मत से बिलोंग करता है, तो इन्होंने बाइबल का भी सहारा लिया और ईश्वर को सिद्ध करने के लिए दो उक्तियों की सहायता ली। पहली थी सत्तामूलक तर्क, ईश्वर का विचार ही ईश्वर के अस्तित्व को साबित करता है। दूसरा है वैज्ञानिक तर्क, सृष्टि का वैज्ञानिक तर्क, जो ये कहता है कि हर इस भौतिक जगत का कुछ ना कुछ कारण अवश्य होना चाहिए, वो कारण केवल ईश्वर है। फिर से एक बार अब इससे भी छोटे रूप में बताता हूं मैं आपको, इससे भी छोटा। सेंट एंसलम ने ईश्वर के अस्तित्व को दो प्रकार से साबित किया है, एक विचार के आधार पर और एक कार्य कारण के सिद्धांत के आधार पर। तो ये आपका सेंट एंसलम का ईश्वर विचार छोटा सा टॉपिक है। अब कल से आपको कंटिन्यू मैं कोशिश करूंगा आज से ही आपको मिलने लग जाए छोटे-छोटे इस प्रकार के वीडियो, रोज पाँच पाँच दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट के पूरी वेस्टर्न philosophy को मैं कवर कर दूंगा। और उसके अलावा भी कोई अगर समस्या हो तो आप बात कर सकते हैं, आप मैसेज कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा आपकी समस्याओं के समाधान करने की। धन्यवाद।